हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel vishalgautam783 पर। आज है 14 अक्टूबर 2024 और आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं 14 अक्टूबर 2024 के डेली Current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF file आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज का अपने टॉपिक की ओर। कल की वीडियो में हमने जाना था साहित्य 2024 के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? हान कांग को। अक्टूबर 2024 में रतन टाटा जी का 86 वर्ष की आयु में निधन हुआ है। इन्हें किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था? 2008 में। हाल ही में कैस सैयद किस देश के दूसरी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं? ट्यूनीशिया के। 38वें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? उत्तराखंड में। अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम ने भारत के पहले ब्लू लोन के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी की है? एक्सिस बैंक के साथ। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार किस देश ने सार्वजनिक स्वास्थ्य समस्या के रूप में ट्रैकोमा को समाप्त कर दिया है? भारत ने। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 2024 का मनाया गया है 10 अक्टूबर को। विश्व चिड़ियाघर और एक्वेरियम संघ ने किस पशु के कल्याण से संबंधित चिंताओं के कारण दिल्ली के राष्ट्रीय प्राणी उद्यान का सदस्यता को निलंबित कर दिया है? अफ्रीकी हाथी शंकर। भारत ने विशेष आहार उपयोग के लिए पोषण और खाद्य पदार्थों का कोडेक्स समिति के कौन से सत्र में भाग लिया है? 44वें सत्र में। 17 से 18 अक्टूबर को माइंडफुलनेस इंडिया शिखर सम्मेलन का तीसरा संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? मुंबई, महाराष्ट्र में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य के लोथल में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर के विकास को मंजूरी दे दी है? गुजरात। चौथी ISSF junior विश्व चैंपियनशिप 2024 की पदक तालिका में शीर्ष पर कौन सा देश रहा है? भारत।
तो अब हम आते हैं आज के अपने प्रश्नों की ओर और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, 2024 के शांति के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, निहोन हिदानक्यो को। 2024 का नोबेल शांति पुरस्कार जापानी संगठन निहोन हिदानक्यो दिया गया है। यह हिरोशिमा और नागासाकी के परमाणु बम से बचे लोगों का एक जमीनी आंदोलन है। नोबेल शांति पुरस्कार को नॉर्वे के ओस्लो में प्रदान किया जाता है और प्राप्तकर्ता को नॉर्वे की संसद द्वारा नियुक्त 5 सदस्यीय समिति नॉर्वेजियन नोबेल समिति द्वारा चुना जाता है। नरगिस मोहम्मदी को नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में भारत का पहला हृदय प्रत्यारोपण करने वाले डॉक्टर पी वेणुगोपाल का 82 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इन्हें किस वर्ष पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? 1998 में। भारत का पहला हृदय प्रत्यारोपण करने वाले डॉक्टर वी वेणुगोपाल का 82 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। डॉक्टर पी वेणुगोपाल ने अपने करियर में उन्होंने 50,000 से अधिक हार्ट सर्जरी की है। चिकित्सा के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए उन्हें 1998 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। और डॉक्टर पी वेणुगोपाल का जन्म 6 जुलाई 1942 को आंध्र प्रदेश के राजामुंद्री में हुआ था। अब हम बात करें 2024 में हुए निधनों की, तो अक्टूबर 2024 में टाटा सन्स के चेयरमैन का 86 साल की उम्र में निधन हो गया है, रतन टाटा का। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री सलीम होस का 94 वर्ष की आयु में निधन हो गया? लेबनान। अगस्त 2024 में किस संगठन के पूर्व महानिदेशक गिरीश साहनी का निधन हो गया है? वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद। अगस्त 2024 में भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक का निधन हो गया है, राकेश पाल का। अगस्त 2024 में यूट्यूब की पूर्व CEO का निधन हो गया है, इनका नाम क्या था? सुसान वोजस्की। अगस्त 2024 में पूर्व विदेश मंत्री का निधन हो गया है, इनका नाम क्या है? नटवर सिंह। अगस्त 2024 में किस नोबेल पुरस्कार विजेता का निधन हो गया है? सुंग ताओ ली का। अगस्त 2024 में पश्चिम बंगाल के किस पूर्व मुख्यमंत्री का निधन हो गया है? बुद्धदेव भट्टाचार्य का। अगस्त 2024 में किस लोकप्रिय भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी नृत्य का निधन हो गया है? यामिनी कृष्णमूर्ति का। जुलाई 2024 में किस देश के पूर्व उपराष्ट्रपति हमजा आज का 84 साल की उम्र में निधन हो गया है? इंडोनेशिया के।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय युवाओं की रोजगार क्षमता को बढ़ाने के उद्देश्य से किस राज्य में भारतीय कौशल संस्थान का उद्घाटन किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी मुंबई, महाराष्ट्र। 9 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र में 7,600 करोड़ रुपए से अधिक की लागत वाली विभिन्न विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखी है। इसी अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय और वैश्विक अवसरों के लिए भारतीय युवाओं की रोजगार क्षमता बढ़ाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में मुंबई में भारतीय कौशल संस्थान का भी उद्घाटन किया है। और इसका उद्देश्य factory automation, digital manufacturing, mechatronics, artificial intelligence, data analytics और एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग जैसी अत्याधुनिक तकनीकों में व्यवहारिक प्रशिक्षण के माध्यम से उद्योग 4.0 के लिए उद्योग तैयार कार्यबल विकसित करना है। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे और राज्यपाल हैं सीपी राधाकृष्णन। बात करें अब महाराष्ट्र Current Affairs की। पीएम मोदी जी ने बंजारा विरासत संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया? महाराष्ट्र में। मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना किसने शुरू की? महाराष्ट्र ने। लाडला बाई योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? महाराष्ट्र। कृषि और ग्रामीण समृद्धि के लिए नई नीतियां अपनाने और विकासात्मक पहलों के लिए वर्ष 2024 के सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य पुरस्कार किसे मिला? महाराष्ट्र को। महाराष्ट्र की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी? Sujata Saunik. Gateway to the sea historic ports and docks of Mumbai region पुस्तक का विमोचन किसने किया? श्री रमेश बैस, महाराष्ट्र के राज्यपाल ने। 1 मई को किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया? महाराष्ट्र ने। 56वीं राष्ट्रीय खो खो चैंपियनशिप 2023-24 किसने जीती? महाराष्ट्र ने। अक्टूबर 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश के गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है? सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी लाओस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21वीं आसियान भारत और 19वें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए लाओस पहुंचे हैं। उनके आगमन पर लाओस के गृह मंत्री विनवोंग वुदखाम ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गर्मजोशी से स्वागत किया और उन्हें औपचारिक गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया है। गार्ड ऑफ ऑनर एक सैन्य परंपरा है जिसमें सैनिकों की एक आधिकारिक परेड होती है। यह किसी खास मौके पर सम्मान या जश्न मनाने के लिए आयोजित की जाती है। लाओस की राजधानी है वियनतियाने, मुद्रा है लाओटियन किप और राष्ट्रपति हैं वहाँ के थोंगलून सिसोउलिथ।
भारतीय पुरुष और महिला टीमों ने किस देश में आयोजित 27वीं एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2024 में कांस्य पदक जीते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी, अस्ताना, कजाकिस्तान में। 27वीं एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप का आयोजन 7 से 13 अक्टूबर 2024 तक कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में हुआ। भारतीय पुरुष और महिला टीमों ने कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित 27वीं एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2024 में अपने संबंधित स्पर्धाओं में कांस्य पदक जीते हैं। भारतीय महिलाओं के लिए ऐतिहासिक कांस्य पदक तो एशियाई टेबल टेनिस संघ द्वारा 1972 में प्रतियोगिता का आयोजन शुरू करने के बाद से एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारतीय महिला टीम के लिए यह पहला पदक था। भारतीय पुरुष टीम को लगातार तीसरा कांस्य, शरद कमल, मानव ठक्कर और हरमीत देसाई की भारतीय पुरुष टीम ने कांस्य पदक जीता है। चैंपियनशिप में भारतीय टीम का यह लगातार तीसरा कांस्य पदक है। एशियाई टेबल टेनिस संघ एक एशियाई टेबल टेनिस शासी निकाय है और इसकी स्थापना 7 मई 1972 को हुई थी। अध्यक्ष हैं Khalil Al Mohannadi. King of clay के नाम से मशहूर किस टेनिस खिलाड़ी ने संन्यास की घोषणा की है? सही आंसर है ऑप्शन बी, राफेल नडाल ने। ओपन युग के महानतम पुरुष टेनिस खिलाड़ियों में से एक राफेल नडाल ने पेशेवर टेनिस से संन्यास की घोषणा की है। स्पेन में होने वाले आगामी डेविस कप फाइनल 19 से 24 नवंबर 2024 एक पेशेवर खिलाड़ी के रूप में उनकी आखिरी प्रतियोगिता होगी। सितंबर 2024 तक प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि योजना के तहत देश भर में कितने जन औषधि केंद्र स्थापित हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी, 13,822। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के तहत 30 सितंबर 2024 तक देश में 13,822 जन औषधि केंद्र स्थापित किए हैं। जन औषधि केंद्र नागरिकों को सस्ती दवाएं उपलब्ध कराते हैं। पिछले 10 सालों में जन औषधि केंद्रों के माध्यम से 6,100 करोड़ रुपए की दवाइयां बेची गई हैं और लगभग 10 लाख लोग हर दिन जन औषधि केंद्रों से दवाइयां खरीदते हैं। भारत के बाहर पहला जन औषधि केंद्र पोर्ट लुइस में खुला है। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि योजना की शुरुआत नवंबर 2008 में हुई थी और इसे भारत सरकार के रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय के फार्मास्यूटिकल विभाग द्वारा लॉन्च किया गया था, जिसका मकसद है सभी को किफ़ायती दामों पर अच्छी क्वालिटी की जेनरिक दवाएं उपलब्ध करवाना।
हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया गया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन बी 11 अक्टूबर को। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस की घोषणा संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2011 में की थी। पहली बार यह दिवस 11 अक्टूबर 2012 में मनाया गया था। इस दिन उन समस्याओं को रोशनी में लाया जाता है जो कम उम्र की बच्चियों को एक अच्छा जीवन पाने में बाधक बनाती हैं। वर्ष 2024 में इसकी थीम है भविष्य के लिए बालिकाओं का दृष्टिकोण और राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है। हाल ही में राष्ट्रीय डाक दिवस 2024 का मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 10 अक्टूबर को। हर साल 10 अक्टूबर को भारतीय राष्ट्रीय डाक दिवस मनाता है, जो भारतीय डाक सेवा की स्थापना के महत्वपूर्ण अवसर को चिन्हित करता है। सन 1854 में 10 अक्टूबर को भारत में डाक सेवा की स्थापना हुई थी। यह वार्षिक उत्सव डाक कर्मियों के विशाल नेटवर्क और संचार सेवाओं के माध्यम से राष्ट्र को जोड़ने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका को श्रद्धांजलि देता है और विश्व डाक दिवस 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। अक्टूबर 2024 में जम्मू कश्मीर के 18वें पुलिस महानिदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला है? सही आंसर है ऑप्शन बी नलिन प्रभात। IPS अधिकारी नलिन प्रभात ने श्रीनगर स्थित पुलिस मुख्यालय में जम्मू कश्मीर के 18वें पुलिस महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है। नलिन प्रभात ने RR Swain का स्थान लिया है। भारतीय रेल वित्त निगम के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यपालक अधिकारी का पदभार किसने संभाला है? सही आंसर है ऑप्शन ए मनोज दुबे ने। मनोज कुमार दुबे को 5 वर्ष के लिए भारतीय रेल वित्त निगम के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। इससे पहले उन्होंने CONCOR के निदेशक और CFO के रूप में कार्य किया था। भारतीय रेलवे वित्त निगम यानी IRFC, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। IRFC वर्ष 1986 में स्थापित घरेलू और विदेशी बाजारों से धन जुटाने के लिए भारतीय रेलवे की एक समर्पित वित्त पोषण शाखा है। मुख्य उद्देश्य भारतीय रेलवे की अतिरिक्त बजटीय संसाधन की आवश्यकता के बड़े हिस्से के बाजार की उधारी के माध्यम से सबसे अधिक प्रतिस्पर्धी दरों और शर्तों को पूरा करना है। हाल ही में बतुकम्मा त्यौहार किस राज्य में मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए तेलंगाना में।
बतुकम्मा त्यौहार तेलंगाना राज्य में मनाया जाता है। यह त्यौहार देवी गौरी का सम्मान करता है, जो नारीत्व की शक्ति, सुंदरता और दिव्यता का प्रतीक है। तेलुगु भाषा में बतुक का मतलब है जीवन और अम्मा का मतलब है एक महिला नाम और माँ से है। इस दिन बतुकम्मा को महागौरी के रूप में पूजा जाता है। बतुकम्मा त्यौहार से मिलता जुलता ही तेलंगाना में बोडेमा पर्व मनाया जाता है। बतुकम्मा त्यौहार को राज्य महोत्सव का दर्जा दिया गया है। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। मुख्यमंत्री हैं रेवंत रेड्डी और राज्यपाल हैं जिष्णुदेव वर्मा। स्टैटिक जीके को देखें तो पंचायत का सदस्य बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी है? 21 वर्ष। संविधान के अनुच्छेद 243 से 243 ओ किससे संबंधित है? पंचायतों से। भारतीय संविधान के अनुसार पंचायत से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख किसमें किया गया है? भाग 9 में। ग्राम पंचायतों के संगठन का उल्लेख किसमें किया गया है? अनुच्छेद 40 में। पंचायत से संबंधित संविधान की 11वीं अनुसूची में कितने विषय शामिल हैं? 29। नगर पालिका, नगर निगम और पंचायत का गठन किसके द्वारा किया जाता है? राज्य सरकार के द्वारा। एक शहरी स्थानीय निकाय जो 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरी क्षेत्र का प्रशासन करता है उसे क्या कहते हैं? नगर निगम। भारतीय संविधान के कौन सा अनुच्छेद पंचायतों की संरचना के बारे में बात करता है? अनुच्छेद 243 सी। पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने के लिए 73वां संशोधन अधिनियम कब लागू किया गया था? अप्रैल 1993 में। त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सबसे निचला स्तर कौन सा है? ग्राम पंचायत। कल की Current affairs में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, साहित्य 2024 के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो सही आंसर था इसका ऑप्शन ए, हान कांग को। और अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय युवाओं की रोजगार क्षमता को बढ़ाने के उद्देश्य से किस राज्य में भारतीय कौशल संस्थान का उद्घाटन किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।